शिक्षकों के लिए आज cm nitish kumar ने बड़ा ऐलान किया और कहा कि नियोजित शिक्षक जो विशिष्ट शिक्षक बन रहे हैं, जहां हैं उन्हीं स्कूलों में रहेंगे। तो ज़्यादातर शिक्षकों के चेहरे पर तो खुशियां तैर गई, लेकिन बहुत सारे शिक्षक गम में भी डूब गए, क्योंकि जो transferposting का इंतज़ार कर रहे थे जो लंबे वक्त से, उनके लिए शायद ये ऐलान खुशखबरी लेकर नहीं आई। लेकिन शिक्षकों की समस्याएं यही नहीं हैं, समस्याएं कई हैं। नमस्कार, darsh news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। cm nitish kumar ने आज ऐलान किया और साथ ही साथ इसके साथ ही जो है शिक्षकों के चेहरे पर खुशियां तैर गई। नियोजित शिक्षकों के लिए ऐलान कर दिया, जो विशिष्ट शिक्षक बने हैं आज उन्हें नियुक्ति पत्र मिली और इसके साथ ही cm nitish kumar ने कह दिया कि आप जिस स्कूल में हैं वहीं आप विशिष्ट शिक्षक बन जाएंगे, राज्यकर्मी का दर्जा पाएंगे। इसके पहले काफ़ी लंबी चौड़ी कवायद हो रही थी transferposting को लेकर, लेकिन वो तमाम कवायदें रुक गई। इसकी शुरुआत तो कल से ही हो गई थी। कल जब हाईकोर्ट ने आदेश दिया कि तीन सप्ताह में सरकार जवाब दे शिक्षकों की transferposting पर। दरअसल transferposting का जो मसला है वो कोर्ट में चला गया था और कोर्ट में जाने के बाद सरकार से जवाब मांगा पटना हाई कोर्ट ने। उसके बाद सरकार सामने आई, शिक्षा मंत्री सामने आए और उन्होंने पूरी नियुक्ति प्रक्रिया पर ही, यानी transferposting की प्रक्रिया जो है उस पर ही रोक लगा दी। वो ऐलान कर दिया कल। उसके बाद लग रहा था कि अब transferposting कब होगा। जैसा कि शिक्षा मंत्री ने कहा भी कि पाँच सक्षमता परीक्षा लेने के बाद ही अब transferposting की जाएगी। तो ऐसे में आज एक और बड़ा ऐलान हो गया cm nitish kumar की तरफ से। तो कल उन्होंने कह दिया कि transferposting अब नहीं होगी, फिलहाल फिल वक्त में नहीं होगी। लेकिन cm nitish kumar ने आज उसको और भी स्पष्ट कर दिया और कह दिया कि जो शिक्षक हैं, जो सक्षमता, जो सक्षमता परीक्षा जिन्होंने पास कर ली है, यानी जो नियोजित शिक्षक हैं वो विशिष्ट बन रहे हैं और उन्हें अब इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। इससे उन शिक्षकों के चेहरे पर खुशी आ गई। लाखों जो शिक्षक हैं वो खुश हैं, लेकिन लाखों ऐसे शिक्षक भी हैं जो परेशान हैं कि आखिर transferposting की पॉलिसी का क्या होगा। तो कहीं खुशी कहीं गम का माहौल है, लेकिन समस्याएं और भी हैं। समस्याएं और भी ज़्यादा हैं कि आखिर शिक्षकों को सक्षमता पास कर, परीक्षा पास कर विशिष्ट शिक्षक का दर्जा जरूर दे दिया गया, उन्हें राज्यकर्मी जरूर बना दिया गया, लेकिन कई सारी चीज़ें उनसे छीन ली गई। जैसे सबसे बड़ी बात कि उनकी सेवा निरंतरता, वेतन संरक्षण का लाभ तो सरकार दे रही है, लेकिन सेवा निरंतरता का क्या। जो शिक्षक सत्रह साल अठारह सालों से काम कर रहे हैं, उन्हें उनकी सेवा को शून्य मानकर अब जो विशिष्ट शिक्षक बन रहे हैं वो बिल्कुल नए तौर पर बहाल हो रहे हैं। तो ऐसे में सेवा निरंतरता का क्या होगा, बड़ा सवाल ये है। और साथ ही साथ सवाल ये भी है सेवा निरंतरता और प्रमोशन, ये भी बड़ा सवाल है, क्योंकि प्रमोशन की बाट जो है वो थे ये शिक्षक लंबे समय से, इन्हें प्रमोशन मिलना था, time to time, term to term promotion मिलना था, लेकिन नहीं मिला। वैसे में शिक्षकों की खुशी तो है, शिक्षक खुश हैं कि वो विशिष्ट बन रहे हैं और अब तो उस खुशी में और चार चांद भी लग गया। वैसे शिक्षक जो नियोजित शिक्षक जो नहीं चाहते थे कि हम घर से दूर जाएं, बाहर जाएं, उन्हें अब तो cm nitish kumar ने घर में ही छोड़ दिया है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि शिक्षकों की समस्याओं का अंत नहीं हुआ है। शिक्षकों को अगर यूँ कहा जाए, जो तमाम शिक्षक नेताओं ने भी इस तरह की बात रखी है और लगातार रख रहे हैं और कह रहे हैं कि शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक तो ज़रूर बनाया जा रहा है, सरकारी कर्मी का दर्जा ज़रूर दिया जा रहा है, लेकिन उनका प्रमोशन कहाँ चला गया और उनका जो सेवा कंटिन्यूटी है, जो सर्विस कंटिन्यूटी यानी सेवा निरंतरता, वो कहाँ है? क्या कुछ कह रहे हैं कुछ शिक्षक हैं जिनसे बात की हमारे संवाददाता ज्ञानेंद्र वर्मा ने, उन्होंने शिक्षकों से कुछ बातचीत की तो बातचीत के दौरान शिक्षकों का ये दर्द भी सामने आया। उन्होंने कहा कि हम तो इतने लंबे समय से सेवा कर रहे हैं, लेकिन फल क्या मिल रहा है? सक्षमता परीक्षा देनी पड़ रही है, उसके पहले दक्षता पात्रता तमाम तरह की परीक्षाएं भी दी उन्होंने, तो ऐसे में तमाम परीक्षाओं को पास तो करते आ रहे हैं, लेकिन आज नतीजा ये है कि विशिष्ट शिक्षक बनकर भी वो ठगे ही हैं। तो क्या कुछ कह रहे हैं शिक्षक, ये आप सुन लीजिए।
नहीं तो फिर क्या होता है, फिर आ गए नियम की बात। आप आइए नियोजन नीति पर, नियोजन नीति लाए, उसके बाद आया उसमें लिखा गया कि बदलते बदलते कि 10 साल के बाद प्रमोशन दिया जाएगा। उस प्रमोशन को हटाने के लिए एक नया नीति पे चढ़ा ला दिए कि आप लोग को सक्षमता दीजिए, आप आ जाइए विशेष शिक्षक बन जाइए। उसमें भी कुछ लोग दिए, कुछ लोग नहीं दिए, वो भी हुआ। कुछ लोग बीपीएस टीयर 1 में गए, तो वो 10 साल और 20 साल वाला जो मेरा था कि विशेष शिक्षक बनिएगा तो वो उस कॉलम में आपको वेतनमान में आ जाएगा, उसको भुलाने के लिए सरकार एक नई नीति लगा दी।
सरकार जो है सक्षमता परीक्षा के नाम पर एक हम लोगों के लिए आत्मघाती कदम है। जब हम 2006 से नियोजित शिक्षक हैं तो फिर हमले लिए अलग नियम की कोई आवश्यकता ही नहीं है। हम लोगों को नियुक्ति तिथि से वरीयता का लाभ देते हुए जो इंडेक्स है मेरा, समस्थानिक इंडेक्स हमको मिलना चाहिए, लेवल 7 और लेवल 8 मिलना चाहिए, और ये सब जो है नियुक्ति तिथि से ही लाभ मिलना चाहिए। क्योंकि कोई अलग से कोई परीक्षा, अब तो सब पास हैं, हम लोग दस्ता परीक्षा पास किए, जब सब टीईटी हैं, सब परीक्षा पास किए हुए हैं। इसलिए हमारा मांग यही है कि नियुक्ति तिथि से राज्यकर्मी घोषित करे सरकार और लेवल 7 और लेवल 8 का जो ओरिजिनल पे स्केल है वह लागू करे, हेडमास्टर के पद पर प्रोन्नति से करे 50%। यही सब।
प्रोन्नति का लाभ मिलता है, चाहे वो कहीं से भी हो, बीपीएससी के लोग हों, आईएएस हों, आईपीएस हो, जिनका भी हो, उनका कहीं कोई एग्जाम नहीं होता है, लेकिन हम लोगों को एग्जाम देने के बाद भी और जहां हम सत्रह साल की हमारी सेवा हो गई उसको समाप्त करके और सरकार क्या करती है, नई नियो मतलब नई नियुक्ति ला देती है। अब सोच लीजिए, अब हम नया बहाल हो रहे हैं, जिसकी उम्र मतलब पचास साल होने जा रही है, उनकी नई नियुक्ति होने जा रही है। पता नहीं सरकार क्या दिखाना चाहती है।
तो सुना आपने कि जो शिक्षक हैं वो क्या कुछ कह रहे हैं, क्या दर्द बयां कर रहे हैं। दरअसल दर्द तो है, दर्द बहुत है। transferposting का मसला था वो काफ़ी गर्म था, हालांकि अब वो ठंडे बस्ते में चला गया। ये जो गर्म मसला था इस पर आंदोलन की भी रूपरेखा तैयार हो गई थी, लेकिन अब वो बंद हो गया। अब वो चैप्टर हालांकि क्लोज हो गया, क्योंकि अब जो नए बीपीएससी शिक्षक थे वो ज़्यादा लड़ाई लड़ेंगे नहीं, क्योंकि अभी वो नए नए हैं, ऐसे में वो सड़क पर आएंगे नहीं, वो अभी प्रोबेशन पीरियड में चल रहे हैं। हालांकि उनको भी लाभ मिलना था, तमाम कोटि के शिक्षकों को लाभ मिलना था transferposting का, लेकिन नियोजित शिक्षकों के पक्ष में सरकार ने ऐलान कर दिया और 2025 का चुनाव है, उस लिहाज से जो विवाद बढ़ रहा था transferposting को लेकर, उसका पटाक्षेप nitish kumar ने कर दिया। तो खैर उसके बाद भी समस्याएं कम नहीं हैं, जो जैसा कि हमने आपको बताया कि ये जो समस्याएं हैं, वेतन संरक्षण तो दिया जा रहा है, लेकिन सेवा निरंतरता यानी जो सर्विस कंटिन्यूटी है, जो 17 साल, 18 साल, कोई 5 साल, कोई 10 सालों से नौकरी कर रहा है, कोई 2 साल से भी नौकरी कर रहा है, तो उनकी सर्विस का क्या होगा? उतने साल तक सेवा करने के बाद वो आखिर फिर विशिष्ट बन रहे हैं, तो उनकी जो पुरानी विशिष्टता है वो क्यों गायब हो रही है, सेवा निरंतरता क्यों गायब हो जा रही है, और उसके अलावा उन्हें प्रमोशन क्यों नहीं दिया जा रहा है? ये दो बड़े सवाल हैं जो अभी भी तैर रहे हैं शिक्षकों के मन में, दिमाग में, भले ही वो विशिष्ट बन रहे हैं। ऐसे बहुत सारे भी शिक्षक हैं जिनकी उम्र 50 पार हो चुकी है, वैसे में वो परीक्षा भी दे रहे हैं और उसके बाद उन्हें अब फिर से नई नियुक्ति मिल रही है, यानी 50 साल के उम्र को भी क्रॉस करने के बाद अब वो नई नौकरी पा रहे हैं। तो ऐसे में शिक्षकों के अंदर कहीं ना कहीं खुशी भी है तो गम भी है, समस्याएं कहीं कम नहीं हैं, यानी शिक्षकों की समस्याएं जो हैं वो ख़त्म नहीं हो रही हैं। और विशिष्ट शिक्षक बनने के बाद भी क्या नुकसान है ये शिक्षकों के बयान से नज़र आ रहा है। बने रहिए darsh news के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।